इन दिनों धनबाद में अपराधियों के होसले बुलंद हैं। अपराधी बेखौक घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। आज धनबाद के जर्या के जोरा पोखर थाना एलाके में जोरा पोखर एलाके में बाइक सवार अपराधियों ने दो अलग अलग वारतातों में देड़ लाख रुपए के चुनताई की पहली घटना फुस बंगला इस्थित मचली पट्की में घटी जहां बाइक सवार अपराध्यों ने एक महिला से एक लाख रुपियों से भरा थैला च्छीना और फरार हो गए बताया जा रहा है कि घटना उसवक्त घटी जब महिला अपने परिवार के साथ मचली खरीद रही थी पीडित महिला के पुछ ने बताया कि मचली की खरीदारी करने से पहले ही महिला ने बैंक से पैसे निकाले थी अभी पुलीस इस मामले की जाच में जूती ही थी कि इधर अपराधियों ने थोड़ी ही तेर बाद एक और घटना को अंजाम देते हुए 50,000 रुपई की दरसल एक महिला डिगवाडी 12 नंबर स्केक बैंक ओफ इंडिया से 50,000 रुपई की निकासी कर आटो में बैट कर अपने घर जा रही थी तभी पाइक सवार अपराधियों ने महिला के हाथों से पैसो से भरा थैला छीन लिया और फरार हो गए बहरहाल लगतार हो रही छित्ते की घटनाओं से लोगों में खौफ है नूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहे लगतार डॉट इन के साथ